Good morning everyone, welcome back to my channel. अब जो है ना रूटीन में शामिल कर लिया है ये मुनक्के का पैकेट मैंने मंगाया था, लेकिन समहाउ ये मुनक्का नहीं है क्योंकि इसके अंदर बीज नहीं है। कई लोग मुझसे बोलते हैं कि उनके हाथ भी ऐसे ही कुछ लग जाता है जो मुनक्का बोल के शॉपकीपर उनको दे देते हैं, बट ये मुनक्का नहीं है। ये बड़े वाले काले अंगूर जो होते हैं ना खट्टे खट्टे, ये वो हैं और यही धोखे से आ गए हैं मुनक्के के नाम पे। तो मैं इसे जो है अब तो खुल गया है पैकेट, यूज़ कर लूँगी, लेकिन मैं दूसरा पैकेट मुनक्के का मंगा रही हूँ यूज़ करने के लिए, क्योंकि मुनक्का ही चाहिए जिसके अंदर सीड होता है वही ओरिजिनल होता है। सो मैंने मंगा लिया है दूसरा पैकेट, उसे जो है Utkarsh के चाचू खा लेंगे, वो काफ़ी खट्टा खट्टा था। और ये मुनक्का है, इसमें छोटे छोटे हैं मुनक्के, लेकिन इनमें ना छः छः बीज निकल रहे हैं, तो यही ओरिजिनल होता है जिसमें बीज निकलता है। जो लोग मुझसे पूछते हैं, कंफ्यूज होते हैं, उनके लिए ये क्लिपिंग है।
Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उनका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं ankita Jabalpur से कर रही हूं आप सबका स्वागत। देखते देखते दोस्तों तीज आ गई है और गणपति बप्पा के आने का समय हो गया है और हमने तो कुछ ज़्यादा तैयारी की नहीं। वैसे हालांकि हमारे यहाँ इस साल होना भी नहीं है उतना ज़्यादा भव्य आयोजन तो नहीं होगा कुछ, लेकिन हाँ पूजा पाठ तो हम करेंगे। और साथ में मेरी जो सेहत है उसका उतार चढ़ाव अपनी जगह लगा ही हुआ है। और जब मैंने अपने ब्लॉग में आप सभी लोगों के साथ शेयर किया कि मेरी क्या-क्या कंडीशन हुई है, कैसे-कैसे सिम्टम्स आ रहे हैं, कैसे-कैसे चीज़ों से मैं गुजर रही हूँ, तो मेरे पहचान में जितने लोग हैं ना, मैक्सिमम लोग, उन सभी लोगों ने एक ही रिप्लाई दिया कि वो भी सेम इसी कंडीशन से गुजर रहे हैं, उनके साथ भी ऐसा ही हो रहा है। उसमें एक दो लोगों ने मुझसे कुछ चीज़ें पूछी हैं, जैसे आ, किसी को खांसी का अटैक बहुत ज़्यादा हुआ है और किसी को वीकनेस बहुत ज़्यादा है। और मैंने भी बताया है कि मैं ना हर समय मुझे सोना सोना सोना, थोड़ा सा काम करती हूँ फिर सो जाती हूँ, फिर थोड़ा सा काम करती हूँ फिर सो जाती हूँ। ऐसा लगता है जैसे नींद मतलब पता नहीं कैसे आ जा रही है, जबकि मैं सात आठ घंटे की जो नींद लेती हूँ वो ले रही हूँ, लेकिन उसके बाद भी बॉडी डिमांड कर रही है। बॉडी खुद से जो रिकवर करती है उसमें वो नींद की डिमांड करती ही करती है। सो, कमज़ोरी को एकदम से दूर नहीं किया जा सकता। उसके लिए मैंने बताया था मैं मखाने और मुनक्के ले रही हूँ, तो उससे थोड़ा सा मुझे अंतर पड़ा है कि जहाँ मैं हर थोड़ी थोड़ी देर में सोने लगी थी वहाँ पे थोड़ा सा इजाफा हुआ है। मैं अब थोड़ा ज़्यादा काम करके फिर उसके बाद रेस्ट लेती हूँ, सुबह उठती हूँ, घर का काम करती हूँ, Utkarsh को स्कूल भेजती हूँ, उसके बाद फिर मैं बाकी के काम भी निपटाती हूँ। नहीं तो उसके बाद तुरंत मैं इन लोगों के स्कूल जाने के बाद तुरंत सो जा रही थी। कई दिनों तक ये सिलसिला चला है। तो समहाउ मुझे लगता है कि कमज़ोरी के लिए सबसे बेहतर चीज़ होती है आपका मखाने, मखाने और मुनक्के, दोनों चीज़ें मैंने सुना है कि फीवर के बाद जो लोग उठते हैं कि रिकवरी के लिए बहुत तेज़ी से काम करता है, तो वो ही सेम चीज़ मैं ले रही हूँ। मुनक्का और मखाना मैं शाम को ज़रूर से खुद भी लेती हूँ, बच्चे को भी देती हूँ, घर में हर इंसान को मैं दे रही हूँ, क्योंकि सभी लोगों ने उसी को सफ़र किया है।
और खांसी की बात मुझे याद आई कि हाँ, खांसी मुझे भी हुई थी, बहुत ज़्यादा टाइप की हुई थी कि मतलब सिरप विरप वर्क नहीं कर रहे थे। मैंने तो लिया सिरप, अगर फ़ायदा नहीं हुआ तो मैंने उसे पीना छोड़ दिया, लेकिन मुझे फ़ायदा हुआ है खांसी में जब मैंने अपने चेस्ट की सिकाई की है हीटिंग पैड से। तो मैंने जब सिकाई की है, मुझे एक डेढ़ दिन में टोटल आराम आ गया है खांसी से। मतलब मैं नहीं कहूँगी कि मैं अब अतड़ी गुदड़ी हिला के पेट पकड़ के खांस रही हूँ, बिल्कुल नहीं, मेरी खांसी टोटल चली गई है। तो ये इजाफा हुआ है। लेकिन उस सिकाई से एक चीज़ हुई है कि पता नहीं क्यों संभव मुझे कफ कफ लगने लगा, शायद कफ मेल्ट हुआ होगा, जो भी कुछ है। अब ये सारी चीज़ें सभी लोगों के साथ हुई हैं, तो ये मौसम ही ऐसा है, एनवायरनमेंट ऐसा है, वायरल ऐसा फैला है, तो उससे कोई भी बच तो नहीं सकता। लेकिन हम क्या करके ठीक हो सकते हैं, क्या क्या हम चीज़ें उसमें यूज़ कर सकते हैं, क्या काढ़ा ले सकते हैं, वो सारी चीज़ें हमें लेते रहना चाहिए। और साथ में मैंने जो कोरोना के टाइम पे गिलोय तुलसी का काढ़ा यूज़ किया था, वो भी मैंने निकाल लिया था, क्योंकि समहाउ मुझे लग रहा था कि फीवर नहीं जा रहा है, बट उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। और ओवरऑल हम सभी लोग ऑलमोस्ट सब ठीक हो गए हैं। और थोड़ी बहुत जो आवाज़ में आपको थोड़ा सा बदलाव दिख रहा है, थोड़ा सा अभी भी मैं ये मानूंगी कि हाँ मैं गाना नहीं गा सकती हूँ, गले पे जोर नहीं डाल सकती हूँ, तो वो भी कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा। तो जिन्होंने मुझसे पूछा था उनको मैं बोलूँगी कि आप सिकाई करके देखिए। और काढ़ा मैंने पिया है अजवाइन का, अदरक, तुलसी पत्ता उसी में डाल के, और काली मिर्च। हाँ, जब मुझे बहुत तेज़ खांसी हुई थी उस टाइम पे मुझे मेरे ही किसी सब्सक्राइबर ने बोला था कि दीदी आप अपने जीभ के नीचे एक काली मिर्च रखिए, आपकी खांसी दूर हो जाएगी। तो आ, उनकी बात मान के मैंने काली मिर्च मुंह में रखी, लेकिन जब मुझे खांसी आई तो काली मिर्च बाहर फेंका जा रही थी। <laughs> तो मैंने सोचा कि चलो इसका काढ़ा ही बना लिया जाए, और लिटरली उस काढ़े ने भी वर्क किया। काली मिर्च और वो जो हम लोग शीतो शीतोपलादी चूर्ण खाते हैं उसमें काफ़ी रेशियो होता है, आप उसको शहद के साथ लेते हैं, तो वो चूर्ण वगैरह तो नहीं मैंने मंगाया, लेकिन हाँ वही सेम काढ़ा मैंने बनाया और काढ़े को मैंने इस्तेमाल किया है, मगर वो भी ज़्यादा नहीं, मुश्किल से दो दिन बस, इससे ज़्यादा नहीं। सो, जितना जो कुछ मैंने किया था वो सब कुछ आप लोगों के साथ मैंने शेयर कर दिया। इस बार लिटरली भगवान की दया से मुझे ज़्यादा दवाएं लेना नहीं पड़ी, इन्हीं सब चीज़ों से मैं क्योर हो गई हूँ। अब सबसे बड़ा टास्क है कि गणपति बप्पा आ रहे हैं, तीज है, उत्कर्ष के एग्ज़ाम है, और एग्ज़ाम का सिलेबस देख के मुझे ऐसा चक्कर आया है कि मैं क्या बताऊँ। सेवन सेवन बड़े बड़े लेसन्स, उन सभी के जो है बारह बारह पंद्रह पंद्रह लॉन्ग आंसर्स, बाप रे। और बच्चा बोल रहा था कि मम्मा मैडम ने बोला कि कोर्स कंप्लीट कराना है तो एक दिन में चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह पेज लिखवा डाले हैं उन्होंने। अब बच्चे कैसे उसको तैयार करें, कैसे याद करें। मैं तो पार्ट पार्ट में करवाती हूँ इसका, चार क्वेश्चन इसके याद कर लो, अच्छा आज इसका याद कर लो, ऐसे करके मैं करवाती हूँ इसको। और उत्कर्ष के साथ जो है ना लिख के इसको याद होता है हमेशा, तो मैं इसे लिख लिख के याद कराती हूँ। और जब ये खेलता रहता है, जैसे सुबह के टाइम इसने याद किया तो शाम हमको मैं एक बार इसको तुरंत बोलती हूँ फटाफट मुझे लिख के दिखाओ जो तुमने आज लर्न किया था, या खड़े के होके मैं पूछ लेती हूँ तुरंत, तो ऐसे करके मैं इसको याद कराती हूँ। अभी तो इधर भी मेरी खुद की कंडीशन <laughs> ठीक नहीं थी, मैं क्या इसको पढ़ाती, तो पढ़ाई वैसे पूरा ध्यान इधर उधर मेरा हो गया बच्चे के। और एग्ज़ाम जब आया तो मुझे लगा कि अब तो किसी तरह कमर कसना पड़ेगी, क्योंकि सभी लोग जानते हैं बच्चों का एग्ज़ाम मतलब मम्मी पापा पेरेंट्स का एग्ज़ाम, और ख़ासकर बच्चे जिनसे पढ़ते हैं। Utkarsh जो है घर में मैक्सिमम मैं पढ़ाती हूँ, फिर थोड़ा बहुत स्पोर्ट्स का इनके पापा पढ़ाते हैं, चाचा संभालते हैं। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा टास्क है कि मेरा खुद का एग्ज़ाम आ गया समझ लो, और अब मुझे इसे करवाना है एनी how, क्योंकि बीच में जितने दिन मैंने इसको नहीं पढ़ाया है, नहीं ध्यान दे पाई हूँ अपनी खुद की हेल्थ की वजह से, तो वो मेरा माइनस पॉइंट है ना, उसके चक्कर में बच्चे का लॉस नहीं होना चाहिए। और लास्ट एग्ज़ाम जो बीता है उस समय बाबूजी का सब कुछ चल रहा था, हॉस्पिटल से लेके सारा सब कुछ, तो उसमें इसका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था, जिससे ये भी बहुत ज़्यादा शौक था, मैडम भी थी, और हम लोग तो खैर अपने जानते ही थे कि भाई बच्चे के साथ जब तक लगोगे नहीं, बच्चा जब तक पूरा टाइम नहीं देगा तो कहाँ से ये सब चीज़ें होंगी। तो अब इस बार मुझे लगना है एनी हाउ, तो देखती हूँ अगर वीडियोस में गैप हो जाएगा तो चलेगा, लेकिन बच्चे के एग्ज़ाम में या पढ़ाई में कोई गैप नहीं होना चाहिए। तो बस कमर कस रही हूँ, आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए, साथ चाहिए, तो आप लोग देते रहिएगा। और प्रोत्साहन में कोई कमी तो है नहीं, आप देख रहे हो कि कैसी भी तबीयत है फिर भी मैं बनाए जा रही हूँ वीडियो, अपनी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करती जाती हूँ, ताकि कहीं भी कोई भी छोटा सा कॉर्नर भी मुझसे छूटा ना रह जाए। अगर मुझे कुछ मालूम है, मुझे कुछ होता है तो आप लोगों तक वो बात पहुँचना चाहिए, ताकि आप लोग भी अपने कमेंट के द्वारा मुझे बताते हैं कि आप ये कर लो, आप ऐसे कर लो, आप वैसे कर लो, आपको ज़रूर से आराम आएगा, तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। ऐसे नहीं कहते हैं कि यार समाज में आप कहीं भी चले जाओ दुनिया में, लेकिन अब आपके पास अगर सोशल मीडिया है तो आप सबके साथ कनेक्टेड रहते हो, आप सबके साथ जुड़े रहते हो, आपको हर चीज़ की खबर मिलती रहती है। तो कहीं ना कहीं मैं इसका भी thank you करती हूँ सच्ची में। सो, जैसा भी जो कुछ मैं करती रहूँगी बच्चे की पढ़ाई के साथ आप लोगों के साथ मैं शेयर करती रहूँगी, और जैसी भी गतिविधि होगी, जो भी आपके क्वेश्चन आते हैं, और कोशिश करूँगी कि उनका वहीं के वहीं जवाब भी दे दूँ। और अगर किसी चीज़ पे, किसी टॉपिक पे वीडियो बनाने का वो होगा तो ज़रूर से बनाऊँगी, अपनी हिम्मत मैं नहीं हारूंगी। लेकिन आज मैं वीडियो को यहीं पे एंड कर ले रही हूँ, आप लोगों से ले लेती हूँ विदा, मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप में से जो लोग नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ उसे शेयर कीजिएगा दोस्तों। और इसी तरह अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.
Bye bye and thank you for watching.